Hello everyone, so welcome in GATE Wallah platform and my name is Kuldeep Singh Rathore. Guys आज के इस वीडियो में मैं आपको काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो isro के अपकमिंग मिशन है उसके बारे में बताने वाला हूं। आप सबको पता है गाइस कि isro ने हाल ही में चंद्रयान थ्री को लॉन्च किया था और उसमें हमारा सफलतापूर्वक वो जो पूरा मिशन था वो हो चुका है। हमारा जो लैंडर और रोवर है मून सरफेस पे अभी मूव कर रहे हैं और गाइस वहाँ से हम लोग काफ़ी ज़्यादा साइंटिफिक जो रिसर्च है वो की जाएगी। गाइज आप सबको पता है जो इंजीनियरिंग कम्युनिटी है उसके लिए जो isro के मिशंस हैं, जो बीएआरसी के मिशंस हैं या फिर डीआरडीओ के जो मिशंस हैं वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं और हम लोगों को इसकी कम्प्लीटली अवेयरनेस भी होनी चाहिए। आप सबको पता है गाइज कि isro जो है वो साइंटिस्ट की रिक्वायरमेंट भी करता है और अभी आप सबको पता है कि isro की साइंटिस्ट का रिक्वायरमेंट भी चल रहा है और इंजीनियरिंग जो कम्युनिटी है उसके लिए वैकेंसीज भी निकली हुई है और अभी उसका एग्जाम होना बाकी है, अभी उसकी डेट जो है वो अनाउंस नहीं हुई है। बट मैं आपको बता दूं कि जैसे ही आप रिटन एग्जाम क्लियर करते हो उसके बाद जब आप इंटरव्यू देने जाते हो तो गाइज आपसे ये सारे सवाल पूछे जा सकते हैं कि आप isro में क्यों वर्क करना चाहते हो, क्यों आप वहां पर क्या-क्या चीज़ें करना चाहते हो, isro के अपकमिंग मिशन के बारे में आपको क्या अवेयरनेस है, तो ये सारे के सारे सवाल आपसे पूछे जा सकते हैं। आपको डेफिनेटली इन सारे सवालों के जवाब पता होने चाहिए। इसके अलावा इस कंट्री के एक जागरूक नागरिक होने के नाते भी आपको ये पता होना चाहिए कि isro का जो मिशन है वो कितने ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए, और अगर आप लोगों को पता रहता है तो डेफिनेटली ये एक बहुत ही अच्छा साइन होता है आपकी पर्सनैलिटी का। तो गाइज आज इस वीडियो में हम बात करेंगे isro के अपकमिंग मिशन के बारे में। चंद्रयान थ्री जो है अभी आप सबको पता है कि वहाँ पे लैंडर और रोवर रिसर्च कर रहे हैं, इसके बाद भी आपके बहुत सारे मिशन आने वाले हैं। isro का जो अपकमिंग मिशन है Aditya-L1, तो आपको पता होना चाहिए आदित्य जो है वो सन का ही एक दूसरा नाम है, सन को रवि नाम से जाना जाता है, आदित्य नाम से जाना जाता है। और अब isro जो है वो सफलतापूर्वक ट्राई करेगा, पूरी जो हमारी जो साइंटिस्ट कम्युनिटी है isro में जो साइंटिस्ट है वो ट्राई करेंगे कि हम Aditya-L1 mission को भी सक्सेसफुल बनाएं। आप सबको पता है गाइस कि जो आदित्य है वो सन से रिलेटेड मिशन है। अब इसमें ऐसा नहीं है कि कई बच्चों से ऐसा पूछ लिया जाता है, मैंने देखा है इंटरव्यू में उनसे पूछ लिया जाता है कि अच्छा चंद्रयान मिशन जो हुआ था उसमें हमने लैंडर और रोवर को जो है वो आ, मून की सरफेस पे उतारा है, तो क्या Aditya-L1 जो मिशन है उसमें हम लैंडर और रोवर को सन की सरफेस पे उतारने वाले हैं? तो बच्चे वहां पे बोल देते हैं यस सर, बल्कि ऐसा नहीं है, सन की सरफेस पे आज तक कोई उतरा नहीं है। इवन सन की जो ऑर्बिट है उसके आसपास भी कोई नहीं जा पाया, क्योंकि इतना ज़्यादा हीट और एनर्जी होता है कि वो पूरे जो सेटेलाइट है उसको डैमेज कर देगा। तो गाइस यही रीजन है कि आपको हर चीज़ का अवेयरनेस होना चाहिए। Aditya-L1 mission के बारे में बात करें गाइस, ये 2023 में ही होने वाला है, isro का मिशन है। एंड आप सबको पता है एल वन का मतलब क्या है कि यूनिवर्स में अगर आप जाके देखोगे तो जो सन और अर्थ के बीच में आपको बहुत सारे ऐसे पॉइंट दिखेंगे जहां पे फोर्सेस जो है वो इक्वल हो जाते हैं, और वहां पे अगर आप किसी ऑब्जेक्ट को फिक्स करते हो तो वो उसी ऑब्जेक्ट के उसी लोकेशन पे बना रहता है। जैसे एल वन पॉइंट होता है, एल टू पॉइंट होता है, एल थ्री होता है, एल फोर होता है, एल फाइव होता है। तो यहाँ पे तीन चार पॉइंट तो जो सन और अर्थ की अगर आप ऑर्बिट को देखोगे, उनका जो एक्सेस देखोगे मिलाने वाला उसी पे मिल जाते हैं, दो तीन उसके आपको अलग जियो सिंक्रोनस फॉर्म में मिलते हैं। तो गाइज यहाँ पर जो एल वन मिशन है ये इंडिया का मिशन है जो स्टडी करेगा सन से रिलेटेड। जो अगर आप सन की सरफेस पे देखोगे तो वहां पर सोलर फ्लेयर जो आते हैं, ठीक है, और वहां पे बहुत सारे जो स्पोर्ट बनते हैं उन सब के बारे में स्टडी करेगा। रेडिएशंस, ठीक है, कैसे इलेक्ट्रो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव का जो फॉर्मेशंस होता है वो कैसे होता है, उन सब चीज़ों के बारे में Aditya L one L one mission जो है वो रिसर्च करने वाला है। इसके ऊपर हम बहुत सारे ऐसे इंस्ट्रूमेंट लगाते हैं। आप सबको पता है कि जब कोई भी ये सैटेलाइट अगर जाता है तो इस पर बहुत सारे इंस्ट्रूमेंट लगे होते हैं, सोलर पैनल लगे होते हैं एनर्जी रखने के लिए, जिससे ये जो सैटेलाइट है वो चार्ज होते रहे, इसके जो भी इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट है वो वर्क कर पाए। उसके अलावा भी इसमें बहुत सारे ऐसे इक्विपमेंट लगे होते हैं जो कम इसके ऊपर काफ़ी ज़्यादा रिसर्च करने के लिए काम आते हैं, जो टेम्परेचर, रेडिएशन, फ्रीक्वेंसी, बहुत सारी चीज़ों को मेजर करते हैं। तो गाइज एल वन मिशन जो है आप सबको पता है, ये एल वन पॉइंट जो लैग्रांज पॉइंट है वहां पर जाके ये फिक्स होने वाला है। उसके बाद सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट मिशन जो है isro का वो आएगा गगनयान की सीरीज, Gaganyaan 1, Gaganyaan 2 और गगनयान 3। तो Gaganyaan 1 में हम लोग क्या करेंगे, अनक्रूड फॉर्म में जो है हम लॉन्च करके देखेंगे कि जो हमारा मिसाइल सिस्टम है, जो लॉन्च लॉन्च व्हीकल है, वो क्या इस इंसानों को लेके जा सकता है, ह्यूमन को लेके जा सकता है। एंड उसके बाद आप सबको पता है कि एयरपोर्ट जो एयरफोर्स है उनके 3 से 4 जो वहाँ पे जो फाइटर प्लेन जो उड़ाते हैं उनका ट्रेनिंग भी हो चुका है, उनको भी फिर फ्यूचर में जो आगे स्पेस पे ले जाने का हमारा मकसद है। यहाँ पर अगर आप देखेंगे गगनयान जो मिशन है 2024 में आने वाला है। और यहाँ पर अगर आप गगनयान मिशन के बारे में देखेंगे गाइस तो यहाँ पे फर्स्ट मिशन में हम लोग टेस्ट करेंगे, उसके बाद 3 मेंबर्स का जो क्रू होगा उसको हम ऑर्बिट पे लेके जाएंगे 400 किलोमीटर पे, वहाँ पे 3 डेज तक उनको रखा जाएगा एंड then वापस उनको सक्सेसफुली अर्थ की सरफेस पे लेके आया जाएगा। आप सबको पता है गगनयान मिशन में हमें ऑस्ट्रेलिया भी सपोर्ट कर रहा है, ठीक है। आप सबको पता है कि इसमें हम पर्टिकुलरली ये थोड़ा सा डेंजरस हो जाता है क्योंकि यहाँ पे एक ह्यूमन लाइफ भी होती है, तो isro को काफ़ी ज़्यादा टेस्ट वगैरह करने हैं। आप सबको पता है कि अभी रिसेंटली टेस्ट हुआ था रीयूजेबल व्हीकल का, जिसमें हम लोगों ने एक प्लेन की तरह एक उतारने की कोशिश करी थी। जैसे अगर हम आप देखोगे स्पेसएक्स के जो रॉकेट जाते हैं वो रीयूजेबल होते हैं, वो जाते हैं सैटेलाइट को लॉन्च करते हैं और फिर वापस आ जाते हैं। तो ऐसे ही हम लोग भी टेक्नोलॉजी डेवलप कर रहे हैं क्योंकि हमारा भी जो मकसद है वो इंसान को वापस लाने का है। तो गाइज डेफिनेटली ये भी गगनयान मिशन पूरा का पूरा आ, हम लोगों को एक ऐसी कंट्री बना देगा जिसमें हम लोग स्पेस के अंदर इंसानों को पहुंचाएं। बहुत ही लिमिटेड कंट्री जैसे रसिया, यूएस, यूएसए, ठीक है, चाइना भी इस वर्क में काम कर रहा है, इंडिया, ये सब काफ़ी मेजर कंपनी में हम लोग, मेजर जो आप सबकी कंट्रीज है इसमें हम लोग भी आ जाएंगे। तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपका ये ये भी रहने वाला है। उसके बाद हम बात करें गाइस यहाँ पे NISAR मिशन है, तो NISAR मिशन में हम लोगों ने क्या किया है कि जो नासा और isro है इन्होंने दोनों ने मिलके एस आर प्रोजेक्ट पे काम किया है, जिसमें हम लोग क्या करेंगे, जो भी अर्थ का जो चेंजिंग इकोसिस्टम है उसको मेजर करने की कोशिश करेंगे। अगर आप फोटोग्राफ के माध्यम से देखोगे तो गाइस यहाँ पर इन्होंने यहाँ पे एक आप देखोगे टेलीस्कोप टाइप का ऑब्जेक्ट लगा हुआ है जो पूरा का पूरा अर्थ की सरफेस के रोटेशन करेगा और सारी जो चीज़ें हैं जैसे नेचुरल हेजार्ड क्या है, इसके अलावा बायोमासेस में क्या चेंजेज आए हैं, ग्राउंड वाटर में क्या चेंजेज हो रहा है, इन सब के ऊपर रिसर्च करेगा, पूरा मैपिंग करेगा। तो इसमें नासा और isro दोनों मिलकर काम कर रहे हैं और आप सबको पता है गाइस नासा की स्पेस में क्या पोजीशन है। तो isro इतना अपना पोजीशन बना लिया है पिछले कुछ ईयर्स में कि वो नासा के साथ मिलकर ज्वाइंट प्रोजेक्ट कर रहा है। इसके अलावा आप सबको पता है कि अभी रिसेंटली हमने आर्टेमिस अकॉर्ड भी साइन किया था। तो आर्टेमिस अकॉर्ड साइन करने का मकसद भी हमारा यही था कि वहाँ पर हम लोग बहुत सारी जो स्पेस की से रिलेटेड जो कंट्रीज जो रिसर्च कर रही है वो सब मिलके काम कर सके। जो अर्थ, जो आप देखोगे अगर जो मून है उसके ऊपर हम लोग क्या करने की कोशिश कर रहे हैं, वहाँ पर हम लोग आप सबको बताए चंद्रयान जो फर्स्ट था उसने वाटर को ढूँढने ढूंढ ढूंढा था, वहाँ पर वहाँ पर वाटर वहाँ पर मिला था। तो गाइस हम लोग क्या कर रहे हैं, वहाँ पे फ्यूलिंग स्टेशन बना रहे हैं जिससे फ्यूचर में जो इंटर प्लानिटरी मिशन हो उसमें वहाँ पे फ्यूल मिल जाए, तो एज फ्यूल की तरह वहाँ पे वर्क कर ले, उसको हम यूज़ कर लें, एक स्टेशन की तरह यूज़ कर लें। तो इस पर भी वर्क चल रहा है, इसी के लिए आर्टेमिस अकॉर्ड साइन हुआ है, इंडिया भी उसका मेंबर बन चुका है। तो गाइस काफ़ी ज़्यादा isro जो है अब आने वाले टाइम पे इन सब चीज़ों के ऊपर वर्क कर रहा है। इसके बाद अगर आप गाइज आगे देखोगे मंगलयान टू लॉन्च हुआ है। मंगलयान वन आपने देखा होगा कि पहला ऐसा मिशन था जो इंडिया ने यहाँ पे मंगलयान के ऊपर लॉन्च किया था और फर्स्ट अटेम्प्ट में ही सक्सेसफुल हुआ था। इंडिया पहला ऐसा कंट्री था जो फर्स्ट अटेम्प्ट में ही मंगलयान के मिशन में सक्सेसफुल हुआ है। इससे रिलेटेड आपने बॉलीवुड मूवी भी देखी होगी। तो गाइज उसमें हम लोग ने क्या किया था, कोई लैंडर और रोवर नहीं उतारा था, हमने बस उसकी ऑर्बिट के ऊपर भेजा था सेटेलाइट, जिससे वो पूरा उस मून से रिलेटेड जो एटमॉस्फेयर है और बाकी जितनी भी चीज़ें हैं उसके ऊपर रिसर्च कर सके। और अब जो पहले वाला हमने भेजा था उसका टाइम इंटरवल ऑलमोस्ट पूरा हो चुका है। आप सबको बताया कि हर एक सेटेलाइट की एक लाइफ होती है, तो पहले वाला जो मंगलयान वन था उसकी लाइफ जो है वो अब ऑलमोस्ट एंड हो चुकी है। अब जो है मंगलयान टू जा रहा है, ये भी एक इंटर प्लानिटरी मिशन है, मतलब एक प्लानेट से दूसरे प्लानेट लाइक अर्थ से लेके आपका कहाँ पे जाने वाला है, मार्स पे जाने वाला है। और यहाँ पे भी हम लोग बहुत सारे जो इसके स्पेशल चीज़ें हैं उसको मेजर करेंगे। इसमें हाई रिजोल्यूशन कैमरा होगा, बहुत सारी चीज़ें जो है वो उसको अर्थ के सरफेस से रिलेटेड चीज़ों को वो मेजर करेगा, ठीक है। इसके बाद अगर हम गाइस याद करें Shukrayaan mission आने वाला है, तो शुक्रयान मस्ट आप सबको बताएं कि हम लोग कोशिश कर रहे हैं, जैसे कि नासा जो है, नासा के बहुत सारे सैटेलाइट जो है डिफरेंट डिफरेंट प्लानेट की स्टडी कर रहे हैं, ऐसे isro भी उस अब कहीं पीछे नहीं रह रहा है, isro भी एफर्ट्स मार रहा है। और Shukrayaan-1 मिशन जो है वो उसमें हम लोग क्या करेंगे, वीनस की सरफेस पे भेजेंगे। जैसे हमने मंगलयान भेजा था वैसे ही शुक्रयान भेजेंगे वीनस की सरफेस को पूरा मेजर करने के लिए कि वहाँ पर क्या-क्या चीज़ें अवेलेबल है, क्या, क्या उसका जियोलॉजिकल फीचर्स है, क्या-क्या वहाँ पे और चीज़ें अवेलेबल है, एटमॉस्फेयर है नहीं है, बाकी सारी जितनी भी चीज़ें रिलेटेड है वो हम Shukrayaan mission में स्टडी करने वाले हैं। इसके अलावा भी XPoSat मिशन आ रहे हैं, बहुत सारे ऐसे मिशन आ रहे हैं गाइस, बट ये मेजर सबसे बड़े मिशन हैं जिसके बारे में आपको इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए। गाइस मैं बता रहा हूँ, आप लोगों का ड्रीम होना चाहिए, आप लोगों का ड्रीम होना चाहिए कि मुझे isro में जाके वर्क करना है, आपके सपने होने चाहिए, ठीक है। और ये आप सबको पता है कि इंजीनियरिंग के बाद जो एग्जाम होता है, अभी इस, इस साल भी एग्जाम हो रहा है, isro का रिटन टेस्ट हो रहा है। अगर आप लोग चाहते हो ओनेस्टी के साथ कि मुझे isro में जाके साइंटिस्ट बनना है, तो गाइस isro आप सबको पता है ऑलमोस्ट हर साल पेपर कंडक्ट करवाता है, अपना रिटन टेस्ट कंडक्ट करवाता है, उसमें वैकेंसीज आती है। अगर आप उन वैकेंसीज को निकाल ले, उन वैकेंसीज में अपना नंबर फिक्स कर लेते हो तो डेफिनेटली आप isro में जाके वर्क कर सकते हो। और गाइस इंजीनियरिंग स्टूडेंट्स के लिए एक काफ़ी बड़ी अपॉर्चुनिटी होती है isro में वर्क करना, तो आप लोग इसको टारगेट करो। और मैं आपको ये बता रहा हूँ, अगर आप इंजीनियरिंग कम्युनिटी से रियली बिलोंग करते हो तो आपको इन सब चीज़ों के बारे में पता होना चाहिए। एक्चुअली में जो हमारी कंट्री की जो सबसे बड़े साइंटिफिक ऑर्गेनाइजेशन है, जो सबसे बड़े इंजीनियरिंग और टेक्नोलॉजी से रिलेटेड ऑर्गेनाइजेशन है, वो एक्चुअली में कर क्या रहे हैं, वो अगर आपको पता है तभी आप एक रियल इंजीनियर हो। तो रियल इंजीनियरिंग की डेफिनेशन ये नहीं है कि आपने अपने जो सेमेस्टर की प्रिपरेशन कर ली, आपने अपने जो सेमेस्टर है उसमें अच्छे सीजीपीए लेके आ गए, लेकिन आपको प्रैक्टिकल नॉलेज कोई भी नहीं है और आप लोगों को ये भी नहीं पता है कि हम हमारे जो कंट्री के इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन है वो एक्चुअली में किस फील्ड में काम कर रहे हैं। अगर आप उन सब चीज़ों के बारे में अवेयर रहते हो, हर एक टेक्नोलॉजी के बारे में अपने आप को अपग्रेड करते हो, तभी आप रियल इंजीनियर हो। तो अपने आप को रियल इंजीनियर बनाना है, जॉब आपको अपने आप मिलेगी। इसी के साथ मैं इस वीडियो को यहीं पे एंड करता हूँ। आप लोगों को अगर कोई भी ऐसे इन्फॉर्मेशन चाहिए तो उस केस में आप Kuldeep sir underscore P W Telegram channel join कर लीजिएगा। वहाँ पर मैं आपको इसी तरीके की काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन आपको प्रोवाइड करता हूँ, वो आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल होगी। इसी के साथ इस वीडियो को मैं यहीं एंड करता हूँ गाइज, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, thank you so much, take care.